बहुत सारे महाराज मिलेंगे तुमको जिंदगी में, बहुत मिलेंगे। जब टीवी खोलोगे, मोबाइल खोलोगे, यूट्यूब निकालोगे, ढेर सारा महाराज तुम्हारे सामने आ जाएगा, ढेर सारा। तुम ढूंढते रहो कितने महाराज चाहिए तुमको, किलो के भाव में मिल जाएंगे, किलो के भाव। सब तुमको ज्ञान देते मिलेंगे। कोई कहेगा ये मत चढ़ाओ, कोई कहेगा ये चढ़ाओ, कोई कहेगा ऐसा करो।
हर हर महादेव। ये जो अभी अभी आपने प्रदीप मिश्रा जी का जो वीडियो देखा है, आपने अच्छे से सुना है, क्या लगता है आपको प्रदीप जी की क्या वृत्ति हो गई है, क्या स्वभाव हो गया है, क्या बुद्धि हो गई है? शिव पुराण के ये वक्ता हैं, कहलाते हैं। कुछ समय पूर्व ही इनका जो एक वक्तव्य वायरल हुआ था जिसमें राधा नाम पर या राधा जी को इन्होंने कुछ ऐसा कहा था जिससे सभी भक्तों की जो श्रद्धा है उस पर ठेस पहुंचाई थी, इन्होंने ठेस पहुंचाई थी। और अब हम देख रहे हैं कि इनके नए नए वीडियो निकल के आ रहे हैं। हालांकि कई कथावाचक या कई व्यास ऐसे हैं जो व्यास जी का नाम लेकर मनमाने ढंग से आचरण कर रहे हैं और अपने वक्तव्य, अपने मनमुखी बातों को सभी के सामने प्रस्तुत करते हैं। इन लोगों को लाखों लोग सुनते हैं। ये एक गलत भी कुछ बोलते हैं क्योंकि ये उन्हीं के लिए भगवान हैं, ये अपने अनुयायियों के लिए भगवान हैं। अब ये कहेंगे वैसा ही वो समझेंगे और जानेंगे और करेंगे। तो इन व्यक्तियों की क्या बुद्धि हो गई है ब्राह्मणों के प्रति? वीडियो में आप देख रहे हैं कि ये कह रहे हैं कि छोटे मोटे पंडित आपको हजारों लाखों मिल जाएंगे। यूट्यूब खोलोगे, सोशल मीडिया पर आप सर्च करोगे या देखोगे तो आपको कईयों की रीलें मिलेंगी, कईयों के वीडियो मिलेंगे। मैं प्रदीप जी से ये पूछना चाहता हूं कि आपको क्या दिक्कत है इनसे, और छोटे मोटे ब्राह्मण आप किसको कह रहे हैं? आप उच्च मंच पर बैठे हैं, व्यासपीठ पर बैठे हैं, कथावाचक हैं। इसका अर्थ ये नहीं है कि आप ब्राह्मणों को छोटे मोटे ब्राह्मण कह सकें। आपको कोई अधिकार नहीं है। ब्राह्मण सभी समान हैं, सर्वोपरि हैं, पूजनीय हैं। आपके साथ जो ब्राह्मण रहते हैं वो भी क्या आपके हिसाब से छोटे मोटे हैं? थोड़ी बुद्धि पर प्रकाश डालिए प्रदीप जी। इस तरह के वक्तव्य देना बहुत ही हानिकारक है। आप तक कोई न्याय व्यवस्था नहीं पहुंच सकती है, मानते हैं। आप जैसा कहोगे आपके अनुयायी उसका पालन करेंगे, ये भी हम मानते हैं। किंतु आप शास्त्रोक्त बात कहो, उसमें आपकी विद्वत्ता है। छोटा मोटा यदि आपको आकलन करना है, तुलना करनी ही है, तो आपको इस तरह से करना चाहिए कि आप शास्त्रोक्त वक्तव्य रखते हैं, ये अशास्त्रीय वक्तव्य आप वहाँ पर रखते हैं। आप शिव पुराण की कथा श्रवण करवाते हैं भक्तों को, किंतु उनमें से ही आप ऐसे ऐसे वक्तव्य दे जाते हैं जो अशास्त्रीय हैं, जो उचित नहीं हैं, और आप अपने आप को वहाँ पर बड़ा विद्वान मान रखे हैं। हमारे गुरुदेव पुरी शंकराचार्य जी महाराज, पुरी के पीठाधीश्वर जी, उनसे ज़्यादा विद्वान हैं। पूरे विश्व में उनके समान कोई विद्वान नहीं है, ज्ञानी नहीं है कि, लेकिन तो आपने उनका ऐसा कभी वक्तव्य सुना? कभी उनके मुख से किसी ब्राह्मण को ठेस पहुंचाते हुए या किसी को भी ठेस पहुंचाते हुए उनका कभी आपने ऐसा वक्तव्य सुना? नहीं सुना। तो विनय रखिए, विनम्रता रखिए, आप जिस मंच पर है उसकी गरिमा बनाए रखिए। छोटे मोटे ब्राह्मण आप किसको कह रहे हैं? आप छोटे मोटे ब्राह्मण जिनको मानते हैं या ग्रामीण ब्राह्मण जिनको मानते हैं, या कपड़ों से या उनके बिना मेकअप वाले चेहरों से यदि आप उनकी तुलना कर रहे हैं किसी या अपने आप से, तो आप भूल कर रहे हैं प्रदीप जी। यदि कोई फंस गए किसी जगह और कोई मंच पर चढ़कर कोई ब्राह्मण आपसे कुछ पूछ लेगा, आपको एक शब्द भी नहीं बोलने देगा, तो आपको पता चलेगा कि ब्राह्मण छोटा है, मोटा है, पतला है या क्या है। आप अपने धन से, अपनी प्रसिद्धि से तुलना ना कीजिए ब्राह्मणों की। एक ब्राह्मण चाहे जिसके पास धन नहीं है, सुख सुविधाएं जो आप भौतिक सुखों का आनंद ले रहे हैं, उसके पास वो नहीं है, इसका मतलब ये नहीं नहीं हुआ कि वो विद्या से दरिद्र है। धन को तो तुच्छ माना गया है। शिव पुराण पढ़ते हैं आप, पढ़ाते हैं, धन को तो तुच्छ माना गया है। धन किस लिए होता है? धन की गतियां पता है आपको? धन की तीन अवस्थाएं पता है आपको? प्रसिद्धि की तीन अवस्थाएं पता है आपको? प्रसिद्धि से क्या दुष्परिणाम हो सकता है वो पता है आपको? प्रसिद्धि कब हानिकारक हो जाती है ये पता है आपको? अशास्त्रीय वक्तव्य दे रहे हैं आप। सोच समझकर कुछ बोला कीजिए प्रदीप जी। आपका ये कट आया है मेरे पास थोड़ा सा, तीन जनों ने मुझे भेजा है कि पंडित जी इस पर भी कुछ वक्तव्य आप निकालिए। मैंने सुना उसी समय मैं थोड़ा सा ऐसा लगा मेरे को कि ये क्या बात हो रही है, आप बार बार क्षमा मांगते फिरेंगे। आप बरसाना में जाकर क्षमा मांग रहे हैं, वहां पर आपकी क्या बेइज्जती हुई है, वहां पर आप गलतियां कर रहे हैं, त्रुटियां कर रहे हैं, अशास्त्रीय वक्तव्य आप निकाल रहे हैं और फिर जाकर क्षमा मांग रहे हैं, उसके बाद भी आप नहीं सुधर रहे हैं। बुद्धि का प्रयोग कीजिए। उच्च आसन पर बैठने वाला ही बुद्धिमान नहीं कहलाता है। आप ऐसे ऐसे वक्तव्य दे रहे हैं कि शिवलिंग पर खीर ही चढ़ा दो, अजीब बात है। विधान पता है खीर का? तस्मई का विधान पता है आपको? खीर नैवेद्य के रूप में चढ़ती है शिवलिंग के, शिवलिंग के पास शिव जी के खीर नैवेद्य के रूप में चढ़ती है। और शिव पुराण में इसका वक्तव्य, इसका प्रमाण भी है कि कितनी चढ़ती है, कितनी मात्रा होनी चाहिए, जो असमर्थ है उसके लिए क्या विधान है, जो सामर्थ्य रखता है, जो धनाढ्य है या सुख सुविधाएं उनके पास है, वो कैसे चढ़ाएं, कितना चढ़ाएं। आप खीर को ही उड़ेल रहे हैं, पका हुआ पका हुआ आप कुछ भी चढ़ा रहे हैं। कैसी बात हुई? मेरा आपसे कोई विरोध नहीं है, आपसे भी नहीं है ना, किसी से भी मेरा, मेरा विरोध नहीं है। मैं बिल्कुल इस आपके स्तर से देखूं, मैं आपकी प्रसिद्धि, आपके धन वैभव संपत्ति के स्तर से मैं देखूं तो मैं आपसे बहुत छोटा हूं, आयु में भी मैं आपसे बहुत छोटा हूं और मुझे कोई इससे कोई वो नहीं है, लेकिन आप धर्म की हानि कर रहे हैं। इस तरह के वक्तव्य देकर आप जनता को, लोगों को भ्रमित कर रहे हैं। पैसा ही कमाना सब कुछ नहीं है। धन आ जाने से या धन बढ़ जाने से ब्राह्मण अपने ब्रह्मत्व को छोड़ दे, अपने नियमों से दूर हो जाए, उस वो धन नरक पहुंचाने जैसा हो जाता है। मैं आपसे विरोध में नहीं हूं, आपका कोई विरोध नहीं कर रहा हूं, ना मुझे आपसे कोई ईर्ष्या है। आपका धन, आपकी प्रसिद्धि आपके काम आएगी, लेकिन इस लोक में वो काम आएगी, परलोक की तो सोचिए। शिवपुराण में परलोक के भी तो वर्णन है। धर्म क्या है, अधर्म क्या है, विधर्म क्या है, कर्म क्या है, कुकर्म क्या है, ये क्या है, ये आपको पता है। बिना व्याकरण, बिना कोई गुरु के संगत में रहकर, ज्ञानियों को ना सुनकर इस प्रकार के वक्तव्य आप दे रहे हैं। ज्ञानियों को सुनिए, कुछ दिन रहिए, आपको अध्ययन की आवश्यकता है प्रदीप जी। आपके समान यदि और भी कोई कथावाचक हैं या कोई ज्ञानी अपने आप को समझकर इस प्रकार के ब्राह्मणों के प्रति ऐसे वक्तव्य दे रहा है तो उसको अध्ययन की आवश्यकता है, उसको अध्ययन की आवश्यकता है। वो अध्ययन करा नहीं सकता है, वो इन पीठों पर विराजमान होने के योग्य नहीं है। मैं क्रोध में हूँ, क्रोधित हो रहा हूँ, लेकिन मेरे क्रोध का स्तर भी देखिए आप। मेरी भाषा शैली आपको कड़वी लग सकती है, किंतु ये आपके लिए ही है। मुझे पता है ये वीडियो, ये चलचित्र आप तक नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि आपके पास तो अलग चलचित्र पहुंचते हैं, नेताओं के, मंत्रियों के, अफसरों के, उन चलचित्रों को आप देखते हैं। किंतु यदि आप तक ये पहुंच जाए तो आप श्रवण कीजिएगा और मेरे विरोध में ना आकर या मेरे को मन में गालियां ना देकर आप जरा सोचिएगा ठंडे दिमाग से। ऐसी की जो ठंडी ठंडी हवा चलती है आपके कक्ष में, शयन कक्ष में, विश्राम कक्ष में, वहाँ पर थोड़ा सोचिएगा, फलों के रस पान कीजिएगा, तब ये थोड़ा सा आपको समझ में आएगा ब्राह्मणों के लिए क्या बोल रहे हैं। छोटे मोटे ब्राह्मण आ जाते हैं, आप भी तो मीडिया तंत्र पे हो, मीडिया तंत्र का सहारा ले रहे हो या नहीं ले रहे हो? कहाँ था आपका नाम पहले कहीं? कौन जानता था प्रदीप मिश्रा जी भी हैं? आपने बिल्व पत्रों को खाने के टोटके बता रहे हो, कभी नारियलों के कुछ टोटके बता रहे हो, किसी भक्त को किसी ने और ने बता दिया कि प्रदीप मिश्रा जी टोटकों के महान सम्राट हैं, उन्हीं पर एक नारियल फेंक के मार दो, आपका काम हो जाएगा। वो नारियल आपके सिर के ऊपर आके गिरा, आप हॉस्पिटल में गए। तो भैया टोटकेबाजी में मत रहो। टोटका क्या होता है, टोटका पता भी है आपको? टोटके का अर्थ क्या होता है, टोटका कब किया जाता है, क्यों किया जाता है टोटका? शास्त्रोक्त विधियों का पालन करो, शास्त्रोक्त वक्तव्य दो। मैं स्वयं सुनूंगा, स्वयं आप पे टिप्पणी करूंगा कि बहुत अच्छी बात है। आपकी बहुत सी बातें अच्छी भी होती है, लेकिन वो देखकर पढ़िए ना, याद नहीं रहती है शिवपुराण में, तो आप वो देखकर पढ़िए। बिना देखे कुछ भी आप कह रहे हैं ब्राह्मणों के लिए। कौन छोटे मोटे ब्राह्मण हैं? कोई छोटा मोटा ब्राह्मण नहीं है, सब ब्राह्मण समान है, कोई सब समान है, सब अपने कर्म की खा रहे हैं, सब अपने जप तप बल की खा रहे हैं। कोई कम जानता है, कोई ज़्यादा जानता है, सीखने का प्रयास करता है, कोई सिखाने का प्रयास करता है। आपको ब्राह्मणों के प्रति उदार भावना रखनी चाहिए। वहाँ से मंच से ब्राह्मणों के प्रति वक्तव्य देने चाहिए कि ब्राह्मण की क्या महिमा है। ब्राह्मणों को छोटे मोटे बता रहे हैं आप, तोल के भाव बता रहे हैं, आपका क्या वजन है, आपका क्या भार है, मुझे ये बता दीजिए। प्रसिद्धि से मान सम्मान मिलता है, सिद्धि प्रसिद्धि मान सम्मान, फिर अभिमान जो आप में दिख रहा है, और अभिमान के बाद में पतन, ये सिद्धि प्रसिद्धि के हैं लक्षण, ये स्तर हैं जो धीरे धीरे गिरता है मानव, और फिर इसके चक्कर, इसके दलदल में फंसकर फिर उसका पतन हो जाता है। कितने दिन कहोगे? हर हर महादेव, नारायण नारायण। इस चलचित्र को देखने के बाद में आपकी क्या प्रतिक्रिया रहती है? ब्राह्मणों से भी निवेदन है कि ऐसे व्यक्तियों का आप विरोध करें, ऐसे व्यक्तियों का भी ना विरोध कर सकें तो ऐसे वक्तव्य देने वालों का आप विरोध करें। मैंने इसी वक्तव्य पर बोला है, इनके अलावा मेरा कोई प्रदीप जी से कोई विरोध नहीं है। ब्राह्मण है, हमारे लिए वो भी पूजनीय है, किंतु उनको भी ऐसी ही भावना रखनी चाहिए। जय श्रीमन नारायण, हर हर महादेव, नमः चंडिकायै।